नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel SUCCESS KEY92 में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको हम normalisation के बारे में बेहतरीन ढंग से बताने वाले हैं। देखिए normalisation के साथ साथ आपको raw marks कैसे निकाला जाता है इस चीज़ के बारे में बताएंगे। पिछले दिन के वीडियो में जो कट ऑफ का वीडियो हमने बनाया है, आप लोग अगर नहीं देखे होगा जरूर देख लीजिए, पीछे इससे पहले का वीडियो अपलोड किया हुआ है। तो कट ऑफ के वीडियो में बहुत सारे दोस्तों ने कमेंट किया था कि सर क्या ये जो कट ऑफ है वो normalisation पर है या नहीं, तो इसके बारे में आपको हम पूरी की पूरी जानकारी देने वाले हैं। और देखिए किस तरह से आप जो है सो आप किस तरह से क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे तो आपके marks बढ़ेंगे और कैसे किस गलती के कारण आपके marks घट जाते हैं। यानी कहने का तात्पर्य यह है कि कभी-कभी आपने देखा होगा ऐसा होता है कि जो चालीस marks वाले होते हैं, पैंतालीस marks लाने वाले होते हैं, चालीस से पैंतालीस marks लाने वाले होते हैं, उनका सिलेक्शन हो जाता है चालीस से पैंतालीस वालों का। लेकिन जो साठ से पैंसठ नंबर या पैंसठ से सत्तर नंबर लाते हैं उनका भी उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। इसका क्या वजह है, आखिर किस तरह से normalisation काम करती है और किन किन पर काम करता है, कैसे काम करता है, इन सब के बारे में आपको हम डिटेल्स में भी जानकारी देने वाले हैं। वीडियो चलेगा लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलिएगा। और जहां आपको लगेगा कोई भी तरह किसी भी प्रकार का कोई समस्या हो आप कमेंट करिए, उसका जवाब हम आपको रिप्लाई में जरूर देंगे। ठीक है, तो देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि आप ऐसी गलतियां ना करें जिससे आपके सिलेक्शन में कोई कठिनाई हो सके। ठीक है, तो ये बहुत बड़ी मायने रखती है ये जो normalisation का फैक्टर चालू है। देखिए बैंकिंग में चालू है, SSC में चालू है, ठीक है, और Railway में भी चालू है। तो लगभग लगभग आप समझिए normalisation जो है सो सब में ये कुल मिलाकर के जो टीसीएस कंपनी है उसके द्वारा यह जो है सो सिस्टम लागू किया गया है। बैंकिंग में अगर बात करें दोस्तों तो ये आपको लगभग लगभग पिछले दस वर्षों से चल रहा है और SSC की बात करें तो पिछले दो से तीन वर्षों से चल रहा है SSC में, और Railway में भी लागू किया गया जब से आपको ऑनलाइन जो है सो पूरा का पूरा ये कार्यक्रम चालू हुआ है एग्जाम का। ठीक है, तो इन चीज़ों को आप देखिए। और सबसे बड़ी एक चीज़ और देख लीजिए कि जो आपका ये normalisation का फैक्टर क्यों, आखिर normalisation क्यों लगाया जाता है। तो देखिए इसके लिए आपको समझना होगा कि normalisation जो लागू किया गया है ये आपको एग्जाम देखते हुए देखते हैं कि एग्जाम का जो होता है कि बहुत सारे कैंडिडेट फॉर्म भरते हैं, यानी अभी करोड़ों में फॉर्म भराया है और लाखों में स्टूडेंट अपियर हो रहे हैं, तो बहुत सारे शिफ्ट हो जाते हैं, लगभग सैकड़ों शिफ्ट हो जाता है। क्या सैकड़ों शिफ्ट हो जाता है। तो जब शिफ्ट जितना अधिक होगा तो वहाँ होता क्या है, जब शिफ्ट ज़्यादा होगा तो हमेशा एक जैसा क्वेश्चन थोड़ी हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। तो कोई शिफ्ट हो जाता है बहुत ही ईजी हो जाता है, कोई शिफ्ट बहुत ही जो है सो टफ हो जाता है, कोई शिफ्ट जो है सो बीच में मॉडरेट रह जाता है। ठीक है, तो इन्हीं को देखते हुए कि कभी ऐसा ना हो टीसीएस जो निकाली है इन चीज़ों को कि विद्यार्थी को ये ना लगे कि हमें जो है सो हमारे हमारे हिस्से में जो है सो टफ वाला मिल गया और किसी को लगे हमारे हिस्से में वेरी ईजी वाला हो गया। तो ये जो है सो सामान्यीकरण करने के लिए आपको normalisation जो है ये एक प्रक्रिया जो है सो अपनाया जाता है कि सबको बराबर, सबको जो है सो क्या हो, बराबर जो है सो एकदम बराबर किया जा सके, जो किसी को ये ना हो कि हमें जो है सो ठगा गया, हमारे बारी में जो है सो काफ़ी टफ क्वेश्चन आ गया, और किसी को ये ना लगे कि हमने तो बहुत ही आसान से आसानी से नौकरी प्राप्त कर ली, बाजी मार दी। ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं। आपको normalisation का जो है पूरा जीरो से लेकर के हीरो तक का जो भी चीज़ें हैं सारी चीज़ों को आपको हम बताएंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।
दोस्तों आप देख रहे हैं SUCCESS KEY92, ठीक है, SUCCESS KEY92 आप देख रहे हैं। आप वीडियो को थोड़ा सा शेयर कर लीजिए, बस आपसे यही आशा रहता है कि आप वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, और जो भी समस्या हो, कोई भी दिक्कत हो तो उसके लिए आप कमेंट बॉक्स मेरा खुला हुआ, कमेंट बॉक्स में जरूर जवाब दें, ठीक है। तो चलिए सबसे बात हम पहले करते हैं normalisation का मतलब हो जाता है दोस्तों ऑन एंड एवरेज, जिसको हम हिंदी में कहते हैं सामान्यीकरण कहते हैं, यानी सामान्य सबको बराबर लाने के लिए, सबको क्या होता है संतुलित अवस्था में लाने के लिए यह जो है प्रक्रिया अपनाई जाती है। और टीसीएस के बारे में जानते हैं कि टीसीएस कंपनी है, बहुत ही बड़ी आईटी सेल की कंपनी है जो आपको एग्जाम कंडक्ट कराती है, जो करोड़ों स्टूडेंट को जो है सो एग्जाम कंडक्ट कराती है। ये आपको बैंक, SSC और Railway एग्जाम के लिए है। अब देखिए यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले हम what is raw mark, raw mark कैसे निकालते हैं। दोस्तों एक चीज़ देख लीजिए, अगर 100 क्वेश्चन पूछा गया है, 100 क्वेश्चन, और 100 क्वेश्चन में आपको 100 मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पर जो आप अटेम्प्ट किए हैं, जितना भी 60 अटेम्प्ट किए, 70 अटेम्प्ट किए, जो 70 मार्क्स आपने अटेम्प्ट किया, ठीक है। अब 70 मार्क्स बट्टा क्या हो गया, जो टोटल जो नंबर था ये 100 नंबर, ये 100 गुने 100 कर लीजिए, कुल मिलाकर जो परसेंटेज निकलता है 70%, यही आपका क्या होता है raw marks. लेकिन कभी-कभी क्या होता है, देखिए जो क्वेश्चन जो है सो, अ, विभाग के द्वारा क्या होता है, आयोग के द्वारा, जो भी, अ, कंपनियां हैं उसके द्वारा कभी-कभी एक दो क्वेश्चन गलत सेट कर दिया जाता है, कभी-कभी ऐसा मिस्टेक हो जाता है, तो 3-4 भी कभी-कभी हो जाता है। तो अगर मान लीजिए कि 100 क्वेश्चन में 4 गलत हो गए तो बचा कितना, 96 क्वेश्चन। अब मार्क्स आपने लाया 70, 70 बट्टा 96 कर करके आपको 100 से गुना करेंगे तो ये आपका raw marks आता है, ठीक है। अब यहाँ बात आती है raw marks से, तो raw marks का जो हमने कल वीडियो बनाया था कट ऑफ का, दोस्तों देख लीजिए कट ऑफ का जो वीडियो था उसको जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। एकदम 100% ऑथेंटिक वो वीडियो है, आपको वही से उससे एक रति जो है सो इधर उधर नहीं होने वाला, ठीक है। अब देखिए यहाँ समझने वाली बात क्या है, जो आपको ये raw marks जो निकाले जाते हैं या ये normalisation जो है वो आपको टीसीएस तय करती है। टीसीएस तय करती है कि किस शिफ्ट में हम जो है सो normalisation करें और किस में न करें। चलिए अब हम बात करते हैं normalisation की। देखिए normalisation को हमने दो टर्म में डिवाइड किया है, ठीक है। जो पहला टर्म है देखिए कि शिफ्ट में, अकॉर्डिंग टू शिफ्ट, यानी एग्जाम शिफ्ट जो है उसके टर्म में डिवाइड किए हैं। देखिए क्या किए हैं कि जैसे एग्जाम 4 शिफ्ट में होता है, जैसे shift A, shift B, shift C, shift D. Shift A में आपको बहुत ही आसान वेरी इजी क्वेश्चन पूछ दिया, उसका शिफ्ट बी में इजी क्वेश्चन पूछा, शिफ्ट सी में थोड़ा सा मॉडरेट कर दिया और डी में बहुत ही टफ पूछ दिया। अच्छा अब देखिए जो बहुत ईजी होगा उसमें बच्चे 80 प्लस मार्क्स कर लेंगे, जो ईजी होगा उसमें 70 मान लीजिए कि कर रहे हैं और मॉडरेट में 60 ला रहे हैं, लेकिन टफ वाले में क्या कर रहे हैं कि 50 से ज़्यादा नहीं हो पा रहा है। अब यहीं से खेल शुरू होता है, देखिए कि टफ वाले के 50 मार्क्स ही आ रहा है, लेकिन ईजी वाले तो एकदम बल्ले बल्ले हैं, 80 मार्क के आए हैं, हमको जो है सो मिलना ही मिलना है, सफलता तो मिलना ही मिलना है। देखिए यहाँ से टीसीएस क्या करती है, खेल शुरू करती है, देखती है कि इजी वाले को 80 मार्क्स दे रहे हैं लेकिन टफ वाले को मात्र 50 मार्क्स आ रहा है, तो दोनों को सामान्य करने के लिए, दोनों को बराबर करने के लिए ये क्या करती है, कहती है कि बाबू जब इसमें सबको जो है सो ईजी के लिए कितना अंक, हमको अंक जोड़ना पड़ेगा वो कीजिए, तो इसमें 0 जोड़ना पड़ेगा, 0 जोड़ करके ये 80 का 80 ही रह गया।
इसमें 10 जोड़ना पड़ा, 10 जोड़ करके ये भी 80 पुरा दिया, इसको 20 जोड़ करके इसको भी 80 पुरा लिया, और इसको भी क्या किया, ये 30 जोड़ करके इसको भी 80 पुरा दिया, ठीक है। अब यहाँ समझिए गड़बड़ी कहाँ पर होता है कि जो ये सबको 80 पुरा दिया इसने, ठीक है। अब बच्चे गलती कहाँ करते हैं, जो बच्चे 50 है, देख लीजिए, अब यहाँ से देखिए फिर से चेंज करके थोड़ा सा बताते हैं। अब इसने क्या था 50 marks में, अब इसने सोचा कि भाई मेरा टफ शिफ्ट है, 50 में तो सिलेक्शन होना ही नहीं है, तो हमने क्या किया, इन्होंने 30 गो तुक्का मार दिया, 30 क्वेश्चन तुक्का मार दिया। इनको पता है यहाँ वाले स्टूडेंट जो टफ वाले में जाएंगे उनको तो पता है कि 50 में सिलेक्शन तो कभी होता नहीं है, तो हमें 70-80 तो चाहिए ही चाहिए। तो 70-80 के लिए इन्होंने क्या किया, 30 तुक्का मार दिया। अब बताइए जब 30 तुक्का मारेंगे तो क्या 30 का 30 सही होगा? नहीं। मान लीजिए कि 9 गो सही हो गया, ठीक है, तो 50 और प्लस हो गया 9, यानी आ गया 59 marks इसको। लेकिन 9 गो सही हुआ तो 21 गो तो गलती हो गया ना, तो 21 का जब 1/3 करेंगे, हम निकालेंगे 1/3, तो कितना 7 गो हो जाएगा, तो 7 इसमें से माइनस कर दीजिए, कितना सही होगा टोटल 52 marks. अब देखिए यहाँ 50 के 50 अगर छोड़ देता तो और 52 marks लाया तो क्या अंतर होता है, इस चीज़ को समझिए। जो 50 के 50 छोड़ देता तो इसको पूरा का पूरा 30 अंक देती टीसीएस, किसके लिए, normalisation में। लेकिन जब इसने गलती क्या किया है कि 21 गो गलती कर करके 21 गो निगेटिव लेकर के इसने बहुत बड़ा अपराध कर दिया है टीसीएस के नज़र में, ठीक है। तो जब 21 गो गलती कर दिया तो इसका जो normalisation होगा इसका इसी के हिसाब से वो 7 से 8 नंबर या 8 से 10 नंबर तक देगी, बहुत हो गया, ठीक है, 8-10 नंबर तक देगी, तो 10 नंबर देगी तो 52 में 10 जुड़ेगा तो बासठ होगा, कितना होगा, 62 होगा। और यहाँ कितना हो गया इसका, 80 हो गया। तो यही देखिए खेल होता है, यहीं पर बच्चे जो गलती कर देते हैं कि निगेटिव लेकर के नुकसान हो जाता है, ठीक है। अब कुछ लोगों को देखिए, किसी का तर्क ये होता है कि क्या निगेटिव पर, कुछ कुछ बच्चे का ये तर्क हो जाता है निगेटिव लेने पर, क्या निगेटिव अगर हम लेते हैं तो उसका कोई normalisation पर असर पड़ता है? जी हाँ, बिल्कुल असर पड़ता है। अगर कोई कहता है कि नहीं पड़ता है तो वो बिल्कुल गलत कहता है, रॉन्ग कह रहा है आपको, ठीक है। वो गलत चीज़ों में आप ना पड़े, इन चीज़ों को बढ़िया से समझ लीजिए, ठीक है। तो अब सिलेक्शन किसका होना है देख लीजिए, जो 50 खाली मार करके आ गया उसका सिलेक्शन होगा 80 पर जा करके, लेकिन यहाँ जो 80 मार करके आया है उसका सिलेक्शन 52 से 62 पर जा करके लटक जाता है, उसका marks पूरा नहीं हो पाता है, ठीक है। चलिए अब देखिए थोड़ा सा एक चीज़ और समझ लीजिए कि पिछले बार देखिए होगा 2018 वाला जो एग्जाम हुआ था SSC का लीजिए, SSC का ही पहले लेते हैं, उसके बाद आपको बैंक का देखिए, उसके बाद Railway का भी देख लीजिए, सबका देखिए। SSC में क्या हुआ था कि जो बच्चे, यानी कि देखिए उसमें 25-25 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 2 अंक के, यानी 50 marks वाले पूछे जाते हैं, 50-50 marks से 4 यानी 200 अंक हो जाते हैं, ठीक है। तो कुछ ब-, एक बच्चों का आया था कि 105 नंबर लाया था, लेकिन उसको 105 नंबर आया था, उसकी मार्कशीट में दिखाया गया, ठीक है, हमने मार्कशीट देखा है।
105 में, और उसके बाद जो है सो उसको 145 नंबर दिया गया था, यानी 40 नंबर उसको normalisation में दे दिया गया था। अब क्यों दिया गया था, तो यहाँ पर दोस्तों आती है बात एक्यूरेसी की। किसकी आती है? एक्यूरेसी की। अगर आप एक्यूरेसी पर ध्यान देते हैं तो आपका कहीं ना कहीं जो है सो ये आपका normalisation बहुत ही ज़्यादा मदद करने वाला है। लेकिन एक्यूरेसी पर ज्यों ही आप गड़बड़ करेंगे, एक्यूरेसी में कुछ थोड़ी सी भी अगर गड़बड़ी करते हैं तो वहाँ पर आपका normalisation नुकसान पहुँचाता है। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया होगा। आई होप कि आपको normalisation समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब चलिए बात करते हैं थोड़ा सा दूसरे जो टर्म है, हमने दूसरा टर्म क्या बनाया है, देखिए यहाँ पर दो स्टूडेंट के बीच में टर्म लिए हैं। अगर एक ही एग्जाम में दोनों स्टूडेंट बैठता है, ठीक है, एक ही एग्जाम में, तो कोई मतलब जो देखिए टीसीएस का जो पूरा का पूरा कमाल है, टीसीएस तय करती है ना कि किस जो शिफ्ट है, कौन से शिफ्ट को हम क्या करें, normalisation करें और किसको ना करें, किस शिफ्ट को वो टफ मानती है और किसको आसान मानती है, ये तो नॉर्मल, ये तो टीसीएस तय करती है। ठीक है, ये टीसीएस को जानते हैं आपके हेडक्वार्टर कहाँ पर है, मुंबई में है, नहीं। तो चलिए अब इस चीज़ों को देख लीजिए आप जरा। तो जब स्टूडेंट कोई राम है कोई श्याम है, अगर एक ही एग्जाम में बैठता है तो ये 50 लाएगा तो 50 ही रहेगा, ये 60 लाएगा तो 60 ही रहेगा। ठीक है, normalisation में जो भी बढ़े घटे वो दूसरे, दूसरे शिफ्ट से कंपेयर होगा। ठीक है, कंपेयर होता है शिफ्ट बाय शिफ्ट होता है। ठीक है, एक शिफ्ट के दूसरे शिफ्ट से, अगर सेम शिफ्ट में है तो कोई कंपेयरिंग नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा आप, यही चीज़ें हैं एकदम। अगर राम मान लीजिए अगर शिफ्ट पहला में है और श्याम अगर दूसरे शिफ्ट में है तो यहाँ पे अंतर आ सकता है। राम गया और 70 मार के आ गया, श्याम गया और इसको टफ मिल गया, इसने, इसने क्या किया, 40 ही मार के चला आया। अब यहाँ पर राम को क्या हुआ, जो 70 marks मार करके आया है और ये क्या किया, ये आपका 40 मार के आया है, लेकिन इसका 100% एक्यूरेसी है और ये 70 मार के आया, इसका अगर 10 भी गलती हो गया तो 60 हो गया, निगेटिव कट गया, अगर मान लीजिए 60 हो गया, उसके बाद अगर 60 के बाद भी अगर निगेटिव कट गया तो और ये चला आया कितना पर, 55 पर आ गया, और ये 40 वाले को डायरेक्ट इससे कंपेयर करेगा तो इसका जो है सो सिलेक्शन होना तय हो जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। यानी कुल मिलाकर के आप normalisation में स्पीड के साथ साथ दोस्तों एक्यूरेसी रखना नहीं भूलिएगा। एक्यूरेसी अगर आप रखते हैं तो आपका सिलेक्शन होने में कोई रोक नहीं सकता है। ठीक है, कोई रोक नहीं सकता है। निगेटिव कम लें, एकदम बेनिफिट इसका उठाते रहें। ठीक है, तो ये चीज़ें आप देख लीजिए कि 45 वाले कैसे आपको बाजी मार रहे हैं और जो, जो आपको 70 वाले हैं वो भी, 60 वाले हैं वो भी पीछे रह जा रहे हैं। तो ये वहीं पर कहीं ना कहीं आपको इफेक्ट डालता है। ठीक है, तो 2018 वाले में, 2018 वाले भी जो, 2018 वाले में भी हुआ था इस तरह से कि कुछ बच्चे को जो Railway वाला एग्जाम था, Railway वाला में, ठीक है, कुछ बच्चों का क्या था कि ये जो आ, मतलब 100 क्वेश्चन में 121 marks आ गया था, कुछ को 115 marks आ गया था, कुछ को 117 marks आ गया था। मतलब कुछ ऐसे 1000 से अधिक स्टूडेंट थे जिनको 100 में 121, 120, 115 ऐसे आया हुआ था। इसका मेन वजह यही था कि इन्होंने क्या किया होगा दोस्तों कि जो 100 क्वेश्चन में ये मान लीजिए 70 या 80 या 90 इनको आता होगा, मान लीजिए 90, तो 90 का 90 इन्होंने बनाया एक्यूरेसी के साथ और रॉन्ग कम किया था, ठीक है, गलती कम किया था। और जब normalisation हुआ तो सबको 30 बढ़ाना हुआ तो इसका भी 30 बढ़ा दिया गया, क्योंकि पूरी पूरी एक्यूरेसी थी, गलती तो था ही नहीं, तो तीस नंबर तो इसको भी बढ़ना चाहिए, ठीक है। और दूसरा किसी ने अगर अस्सी मारा तो इसको भी अगर तीस बढ़ाना होगा, एक्यूरेसी सही था तो तीस बढ़ करके एक सौ दस हो जाएगा, इसका एक सौ बीस हो जाएगा, ठीक है। तो ये ये प्रक्रिया है normalisation का, ठीक है दोस्तों। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग दोस्तों शेयर कर दीजिए वीडियो को, थोड़ा सा शेयर कर दीजिए, ठीक है, शेयर कर दीजिए, यही आपसे आशा और उम्मीद है। वीडियो अच्छा लगा, बहुत वीडियो अच्छा लगा हो तो थोड़ा सा लाइक भी कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।